हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Solvation Energy and Solubility of Ionic Compounds के बारे में। इसको हम हिंदी में कहेंगे विलायकन ऊर्जा तथा आयनिक यौगिकों की विलायता। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं Solvation Energy के बारे में। तो देखिए, किसी भी आयनिक कंपाउंड की बात करें तो वो कैटायन और एनायन का कॉम्बिनेशन होता है। अब अगर किसी आयनिक कंपाउंड को हम पोलर सॉल्वेंट या ध्रुवीय विलायक में डिसॉल्व करते हैं तो उस केस में उसके बीच का जो आयनिक बॉन्ड है वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा और ionic solid जो है वो आइसोलेटेड गैसियस आयंस में डिसोसिएट हो जाएगा। अब इस प्रोसेस में कुछ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, लैटिस एनर्जी या जालक ऊर्जा। अब देखिए, यहाँ पर हम आयनिक क्रिस्टल को एम एक्स से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एम यहाँ पर कैटायन और एक्स हो जाएगा एनायन। अब इसको हम कुछ एनर्जी देते हैं जो कि उसके लैटिस एनर्जी के इक्वल होगी। तो ionic solid जो है वो कैटायन और एनायन में डिसोसिएट हो जाएँगे और ये दोनों आयंस गैसियस स्टेट में रहते हैं। अब देखिए, ये आइसोलेटेड गैसियस आयन क्या करते हैं, उस सॉल्वेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं और सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स उनको चारों ओर से सराउंड कर लेते हैं। तो इस तरह से जो आयन बनता है उसको हम क्या कहते हैं, सॉल्वेटेड आयन। सपोज अगर हम एग्जांपल लेते हैं NaCl का, तो NaCl में Na प्लस और Cl माइनस आयंस प्रेजेंट होते हैं। अब अगर हम इसको वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो ये Na प्लस और Cl माइनस आयन में डिसोसिएट हो जाएगा। अब H2O यहाँ पर पोलर सॉल्वेंट है तो वो क्या करेगा, इस Na प्लस आयन को चारों ओर से घेर लेगा। इसी तरह से इस Cl माइनस आयन को भी H2O चारों ओर से घेर लेगा। तो इस तरह से जो नया आयन बनता है उसको हम क्या कहते हैं, सॉल्वेटेड आयन। अब देखिए, इन सॉल्वेटेड आयंस को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ M हो जाएगा कैटायन और उसके चारों ओर सॉल्वेंट के कितने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। इसी तरह से X हो जाएगा एनायन और उसके चारों ओर कितने सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं। यहाँ पर SOLV जो लिखा हुआ है वो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए, यहाँ पर जो सॉल्वेटेड आयन बन रहा है वो आयन और सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरेक्शन की वजह से बनता है। तो इसको हम क्या कहेंगे, आयन सॉल्वेंट इंटरेक्शन। अब देखिए, अगर हम सॉल्वेंट की जगह पर्टिकुलर वाटर को यूज करते हैं तो उस केस में जो गैसेस आयंस हैं वो हाइड्रेटेड आयंस में कन्वर्ट हो जाएंगे। देखिए, अगर हम पर्टिकुलर सॉल्वेंट यूज नहीं करते हैं तो उन आयंस को हम क्या कहेंगे? सॉल्वेटेड आयंस। और अगर हम सॉल्वेंट में वाटर यूज करते हैं तो बनने वाले आयंस को हम क्या कहेंगे? Hydrated ions. अब हाइड्रेटेड आयंस को हम इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए, वहां हमने लिखा था एस ओ एल वी, लेकिन यहाँ हम सॉल्वेंट में पर्टिकुलर वाटर का यूज कर रहे हैं तो यहाँ हम क्या लिख देंगे? एच टू ओ, या इसकी जगह हम एक्वस भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा कैटायन का रिप्रेजेंटेशन और ये हो जाएगा एनायन का रिप्रेजेंटेशन। अब वाटर में जो NaCl का सॉल्वेशन है उसको हम डायग्राम के थ्रू समझेंगे। तो देखिए, ये हो जाएगा NaCl का क्रिस्टल, इसमें प्लस Na plus को रिप्रेजेंट कर रहा है और माइनस साइन जो है वो क्लोराइड आयन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये हो जाएंगे वाटर मॉलिक्यूल्स के डाइपोल। देखिए, अगर हम वाटर मॉलिक्यूल की बात करें तो उसका स्ट्रक्चर इस तरह से होता है। अब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दोनों में से ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी हाइड्रोजन से ज्यादा होती है, तो इस केस में ऑक्सीजन पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज और हाइड्रोजन पर क्या आएंगे? Partial positive charge. तो इस तरह से वाटर पर दो पोल बन जाते हैं, एक बन जाएगा पॉजिटिव पोल और एक बन जाएगा नेगेटिव पोल। तो हम वाटर मॉलिक्यूल को इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या हम कह सकते हैं वाटर मॉलिक्यूल एक डाइपोल के फॉर्म में प्रेजेंट होता है। तो ये हो जाएंगे वाटर मॉलिक्यूल्स के डाइपोल। अब देखिए, जब NaCl को वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो सबसे पहले NaCl का Na plus और Cl minus में डिसोसिएशन होगा और ये दोनों आयंस जो हैं वो गैसियस स्टेट में रहते हैं। अब देखिए, Na पर क्या चार्ज है? प्लस चार्ज है, तो वाटर मॉलिक्यूल के डाइपोल का जो नेगेटिव पोर्शन है वो Na plus की तरफ रहेगा। तो ये देखिए सेंटर में हो जाएगा, ये Na plus है और वाटर मॉलिक्यूल के डाइपोल का नेगेटिव पार्ट जो है वो इस Na plus की तरफ रहेगा। मींस ऑपोजिट चार्ज में हमेशा अट्रैक्शन होता है। तो इस तरह से Na plus और वाटर मॉलिक्यूल के डाइपोल के बीच में अट्रैक्शन फोर्स रहेगा। अब देखिए, यहाँ पर जब दोनों के बीच में अट्रैक्शन होता है तो वहां से कुछ एनर्जी का अमाउंट रिलीज होता है। इस रिलीज होने वाली एनर्जी को हम Solvation Energy या वाटर के केस में हम उसको कहेंगे Hydration Energy. इसी तरह से अगर हम क्लोराइड आयन की बात करें तो क्लोराइड आयन पर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होता है। अब वाटर मॉलिक्यूल के डाइपोल का जो पॉजिटिव पार्ट होगा वो क्लोराइड आयन से अट्रैक्ट होगा। इस तरह से ये जो आयन बनता है उसको हम क्या कहेंगे? Hydrated ion. और इस आयन के बनने से भी एनर्जी रिलीज होती है, उसको हम Solvation Energy या Hydration Energy कहते हैं। और ये दोनों आयंस क्या हो जाएंगे? Hydrated ions.
तो देखिए, ऐसा प्रोसेस जिसमें सॉल्वेटेड या हाइड्रेटेड आयंस प्रोड्यूस होते हैं, उस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? सॉल्वेशन प्रोसेस या हाइड्रेशन प्रोसेस। इसी तरह से सॉल्वेशन प्रोसेस या हाइड्रेशन प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होती है उसको हम क्या कहेंगे? Solvation Energy या Hydration Energy. अब देखिए, ये हो गया कैटायन, और कैटायन सॉल्वेंट के एक्स मॉलिक्यूल से रिएक्शन करके क्या बनाएगा? सॉल्वेटेड आयन। तो सॉल्वेटेड आयन बनने का जो प्रोसेस है उसको हम क्या कहेंगे? सॉल्वेशन प्रोसेस या हाइड्रेशन प्रोसेस। और इस प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होगी उसको हम क्या कहेंगे? Solvation Energy या Hydration Energy. इसी तरह से अगर हम एनायन की बात करें तो जब एनायन सॉल्वेंट के वाई मॉलिक्यूल से रिएक्शन करता है तो उससे सॉल्वेटेड आयन बनता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? सॉल्वेशन प्रोसेस या हाइड्रेशन प्रोसेस। और इस प्रोसेस से जो एनर्जी रिलीज होती है उसको हम Solvation Energy या Hydration Energy कहते हैं। अब इसकी डेफिनेशन क्या होगी? तो देखिए, जब किसी गैसियस आयन के एक ग्राम मोल को किसी सॉल्वेंट या वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो जितनी एनर्जी रिलीज होती है उसको हम क्या कहते हैं? Solvation Energy या Hydration Energy. अब Solvation Energy या Hydration Energy को हम हीट ऑफ सॉल्वेशन भी कहते हैं या इसको हम हीट ऑफ हाइड्रेशन भी कह सकते हैं। अब देखिए, जैसा कि हमने डिस्कस किया है, जो हाइड्रेशन का प्रोसेस है उसमें एनर्जी रिलीज होती है, तो सॉल्वेशन या हाइड्रेशन का प्रोसेस जो है वो हो जाएगा एक्सोथर्मिक। अब देखिए, किसी भी ionic solid को जब हम पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हैं तो उस सॉल्वेंट के पास क्या होती है? Solvation Energy. और ionic solid के पास क्या होती है? Lattice energy. तो किसी भी ionic solid को डिसॉल्व करने के लिए सॉल्वेंट के पास सफिशिएंट अमाउंट में Solvation Energy होनी चाहिए ताकि वो उस आयनिक क्रिस्टल को डिसोसिएट कर सके और उसका डिसोल्यूशन कर सके। अगर किसी भी सॉल्वेंट के पास सफिशिएंट अमाउंट में Solvation Energy नहीं होती है तो वो सॉल्वेंट उस आयनिक कंपाउंड की लैटिस एनर्जी को ओवरकम नहीं कर पाता है। इस केस में वो आयनिक कंपाउंड उस पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व नहीं होगा। और यदि उस सॉल्वेंट के पास सफिशिएंट अमाउंट में Solvation Energy है तो वो उस आयनिक कंपाउंड के लैटिस एनर्जी को ओवरकम कर लेता है और वो आयनिक कंपाउंड उस सॉल्वेंट में इजीली डिसॉल्व हो जाता है। अब देखिए, जैसा कि हमने डिस्कस किया है, किसी भी ionic solid की लैटिस एनर्जी अगर उस सॉल्वेंट की Solvation Energy से कम है तो उस केस में जो ionic solid है वो उस सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो जाएगा। मीन्स वो सॉल्वेंट क्या करेगा, अपनी Solvation Energy उस ionic solid को डिसॉल्व करने में यूज कर लेगा।
और इसी तरह से अगर किसी ionic solid की लैटिस एनर्जी उस सॉल्वेंट की Solvation Energy से ज़्यादा है तो उस केस में जो ionic solid है वो उस सॉल्वेंट में डिजोल्व नहीं हो पाएगा। इस केस में जो सॉल्वेंट है वो ionic solid के बीच का बॉन्ड नहीं तोड़ सकेगा। और जब ionic solid का आयंस में डिसोसिएशन नहीं होगा तो वो डिजोल्व नहीं होगा। अब देखिए, अगर किसी आयनिक कंपाउंड को हम नॉन पोलर सॉल्वेंट या अध्रुवीय विलायक में डिसॉल्व करते हैं तो उस केस में आयनिक कंपाउंड के गैसियस आयन और उस सॉल्वेंट के बीच में किसी भी तरह का इंटरेक्शन नहीं होता है। इंटरेक्शन से मीनिंग है, जैसा कि हमने NaCl और H2O के केस में डिस्कस किया था, तो यहाँ पर कोई भी इंटरेक्शन नहीं होता है। तो इंटरेक्शन नहीं होने की वजह से वहाँ सॉल्वेशन आयन भी नहीं बनेंगे और सॉल्वेशन प्रोसेस नहीं होगा तो उस केस में वहाँ पर एनर्जी भी रिलीज नहीं होगी, और एनर्जी रिलीज नहीं होती है तो वो उस आयनिक कंपाउंड की लैटिस एनर्जी को ब्रेक डाउन नहीं कर पाती है। तो इस केस में जो ionic solid है वो उस नॉन पोलर सॉल्वेंट में सॉल्यूबल नहीं होंगे। अब देखिए, अगर हम आयनिक कंपाउंड या पोलर कंपाउंड की बात करें तो वो हमेशा पोलर सॉल्वेंट्स में डिसॉल्व होते हैं, क्योंकि आयनिक कंपाउंड के गैसियस आयन और उस पोलर सॉल्वेंट के डाइपोल के बीच में इजीली इंटरेक्शन होता है, और जब इंटरेक्शन होगा तो वो इजीली डिसॉल्व होंगे। इसी तरह से अगर हम कोवेलेंट कंपाउंड्स या नॉन पोलर कंपाउंड्स की बात करें तो वो हमेशा नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में ही डिसॉल्व होते हैं, क्योंकि नॉन पोलर कंपाउंड्स या कोवेलेंट कंपाउंड्स में किसी भी तरह का आयन फॉर्मेशन नहीं होता है। तो उस केस में वो हमेशा नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में ही डिसॉल्व होता है। तो हम कह सकते हैं लाइक डिसॉल्व्स लाइक, मीन्स समान समान को घोलता है। तो हम कह सकते हैं पोलर कंपाउंड हमेशा पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा और नॉन पोलर या कोवेलेंट कंपाउंड हमेशा नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में ही डिसॉल्व होगा। अब देखिए, किसी भी कंपाउंड के लिए जो सॉल्वेशन का प्रोसेस है उसके लिए गिब्स फ्री एनर्जी या डेल जी की वैल्यू हमेशा क्या होनी चाहिए, नेगेटिव। देखिए, हम थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ते हैं किसी भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल्टा जी या गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू हमेशा क्या होनी चाहिए, नेगेटिव होनी चाहिए। अगर डेल जी की वैल्यू नेगेटिव नहीं होती है तो वहाँ पर सॉल्वेशन का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाएगा। अब देखिए, जैसा कि हमने डिस्कस किया है, जो सॉल्वेशन प्रोसेस है वो एक्सोथर्मिक होता है, मींस वहां पर एनर्जी रिलीज होती है। लेकिन कुछ आयनिक कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जो कि सॉल्वेशन के प्रोसेस में एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, मींस वहां पर एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा। अब एंडोथर्मिक प्रोसेस का जो रीजन है वो क्या हो जाएगा? एंट्रोपी चेंज। यहाँ पर जो एंडोथर्मिक प्रोसेस है उसके लिए एंट्रोपी चेंज रेस्पॉन्सिबल होता है। अब इसको समझते हैं। तो देखिए, पहले बात करते हैं एक्सोथर्मिक प्रोसेस के लिए। तो एक्सोथर्मिक प्रोसेस में एनर्जी रिलीज होती है, तो डेल एच की वैल्यू क्या होगी? नेगेटिव। अब देखिए, बात करते हैं एंट्रोपी की। तो किसी भी ionic solid को जब हम डिसॉल्व करते हैं तो वो सॉलिड से गैसियस आयन में डिसोसिएट हो जाता है, तो हम कह सकते हैं उसकी एंट्रोपी क्या होती है? इंक्रीज होती है। देखिए, हम थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ते हैं एंट्रोपी क्या होती है? Measurement of disorderness of any system. किसी भी तंत्र की अव्यवस्था का जो माप है उसको हम एंट्रोपी कहते हैं। तो मीन्स किसी सिस्टम में जब डिसऑर्डरनेस बढ़ती है तो उस केस में उसकी एंट्रोपी क्या होती है? बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर आयनिक कंपाउंड सॉलिड से किस में कन्वर्ट हो रहा है? गैसियस आयंस में। तो यहाँ पर आयन का डिसोसिएशन हो रहा है, मीन्स उसमें डिसऑर्डरनेस बढ़ रही है। तो डेल एस की वैल्यू यहाँ पर क्या आएगी? पॉजिटिव। अब देखिए, यहाँ पर डेल एच नेगेटिव है और ये वैल्यू भी क्या है? नेगेटिव। तो डेल्टा जी या गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी? नेगेटिव। तो यहाँ पर स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा और वो कंपाउंड उस सॉल्वेंट में इजीली डिसॉल्व हो जाएगा। अब बात करते हैं एंडोथर्मिक प्रोसेस की। तो देखिए, एंडोथर्मिक प्रोसेस में एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, तो डेल एच की वैल्यू क्या आएगी? पॉजिटिव। अब यहाँ पर भी आयनिक कंपाउंड का डिसोसिएशन हो रहा है, तो डेल एस की वैल्यू क्या आएगी? पॉजिटिव। अब देखिए, डेल जी या गिब्स फ्री एनर्जी का फॉर्मूला क्या होगा? Del H minus T del S. अब देखिए, यहाँ पर ये वैल्यू हो गई पॉजिटिव, लेकिन इस एंडोथर्मिक प्रोसेस के केस में क्या होता है, डेल एस जो है उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उस केस में यहाँ पर टी डेल्टा एस की जो वैल्यू है वो डेल एच के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होगी। तो इस केस में डेल जी या गिब्स फ्री एनर्जी की जो वैल्यू है वो किस में आ जाएगी? नेगेटिव में। तो इस तरह से ये प्रोसेस भी स्पॉन्टेनियस हो जाएगा और वो आयनिक कंपाउंड इजीली सॉल्युबल हो जाएगा। तो ये हो गया Solvation Energy और आयनिक कंपाउंड की सॉल्युबिलिटी के बारे में।